उत्तर प्रदेश के दुग्ध पालन पशुपालन मंत्री और लक्ष्मी नारायण ने कहा है कि राज्य सरकार गायों को तत्काल चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराने में जल्द ही पुलिस की आपातकालीन सेवा का सम्मान भी अभिनव एम्बुलेंस सेवा शुरू करने जा रही है। इस सेवा को शुरू करने के लिए 515 एम्बुलेंस तैयार कर ली गई हैं। वही जानकारी ये भी है कि कैबिनेट मंत्री ने ये भी जानकारी सामने रखी है कि विशेष तौर पर मुख्यमंत्री के निर्देश पर यह सेवा प्रारंभ की जा रही है और प्रत्येक एम्बुलेंस में एक पशु चिकित्सक और एक पशु चिकित्सक स्टाफ के दो सदस्य तैनात रहेंगे। उन्होंने बताया कि ये सेवा 24 घंटे उपलब्ध रहेगी और इसके लिए लखनऊ में एक कॉल सेंटर भी बनाया जा रहा है, जिसके अनुसार इस सेवा के लिए जो भी कॉल करेगा उसके पास 15 से 20 मिनट में एम्बुलेंस पहुँच जाएगी। इतना ही नहीं, इस सेवा को अगले महीने शुरू करने का प्रयास किया जा रहा है। और मंत्री ने यह भी कहा कि इसके अलावा गाय के नस्ल सुधार कार्यक्रम के अंतर्गत पशुपालकों को तीन बार मुफ्त गर्भाधान कराने की भी सुविधा दी जाएगी और गाय के शत प्रतिशत भी गर्भाधान को सुनिश्चित करने वाली अत्याधुनिक तकनीकों का भी इस्तेमाल किया जाएगा। और उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में आयोजित सामाजिक प्रतिनिधि सम्मेलन में शिरकत की और इस दौरान उन्होंने अखिलेश यादव समेत विपक्ष पर जमकर निशाना साधा है। अपने संबोधन के दौरान उन्होंने अखिलेश यादव के जिन्ना वाले बयान पर भी पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि जो लोग जिन्ना का समर्थन करते हैं वे तालिबान का समर्थन करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा मंगलवार 16 नवंबर 2021 यानी कल उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया जाएगा और इस दौरान भारतीय वायुसेना द्वारा एयर शो भी दिखाया जाएगा। बहरहाल रविवार को एयर शो के लिए अपने पूर्वाभ्यास के तहत वायुसेना ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर लड़ाकू विमान उतारे हैं और मिराज 2000 ए एन बत्तीस टर्बोप्रॉप और सुखोई 30 को एक्सप्रेसवे पर तेज गर्जना के साथ उतरने देखा जा सकता है और लोग दंग रह गए हैं। गौरतलब यह भी है कि वायुसेना द्वारा एयर शो के लिए पूर्वाभ्यास एक्सप्रेसवे पर 3.1 किलोमीटर लंबाई वाली हवाई पट्टी पर किया जा रहा है। और आपको ये भी बता दें कि इंडियन एयरफोर्स के परिवहन विमान सी एक सौ तीस जे सुपर हरक्यूलिस एक्सप्रेसवे पर भी कल अपना कमाल दिखाएँगे और इस दौरान जगुआर और मिराज 2000 और दो सुखोई एक्सप्रेसवे पर टच एंड गो ड्रिल करेंगे। और आपको ये भी बता दें कि शो के दौरान तीन सूर्य किरण के साथ ही एरोबैटिक्स की टीम भी अपने करतब दिखाएगी। और बता दें कि 16 नवंबर को पीएम मोदी बयालीस हजार करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुए एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करेंगे और छह लेन देन वाला राजमार्ग लखनऊ को पूर्वी UP से जोड़ता है, जिसमें बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर और आजमगढ़, मऊ, गाजीपुर जिले शामिल बताए जा रहे हैं।
आपको ये भी बता दें कि इसमें कई दुर्घटनाओं में कमी के साथ ही ईंधन की बचत और समय की बचत और प्रदूषण स्तर पर नियंत्रण जैसे लाभ प्रदान करेगा। और ये भी आपको बता दें कि एक्सप्रेसवे में 22 फ्लाईओवर, 7 रेलवे ओवरब्रिज और 7 बड़े और 114 छोटे पुल, 6 टोल प्लाजा और 45 वाहन अंडरपास होंगे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को आजमगढ़ में एक विश्वविद्यालय की आधारशिला रखे जाने के मौके पर जिले के नाम में बदलाव का संकेत देते हुए कहा कि आजमगढ़ का ये विश्वविद्यालय सचमुच में आजमगढ़ को आर्यमगढ़ बना रहा है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए। और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शनिवार को आजमगढ़ में राज्य विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी और शाह ने इस विश्वविद्यालय का नाम महाराजा सुहेल देव के नाम पर रखने के लिए मुख्यमंत्री से आग्रह भी किया है। और आपको ये भी बता दें कि शाह के भाषण समाप्त होते ही योगी आदित्यनाथ ने इस नए राज्य विश्वविद्यालय का नाम महाराजा सुहेल देव के नाम पर रखने का ऐलान कर दिया है। और इसके साथ ही इस मौके पर पिछली सरकारों पर हमला बोलते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा, ये वही आजमगढ़ है जब 2014 और 2017 के पहले यहाँ का नौजवान जब देश के अंदर कहीं जाता था तो होटल में कमरा नहीं मिलता था, धर्मशाला में कमरा नहीं मिलता था और पहचान का एक संकट खड़ा हो जाता था। बिना किसी पार्टी का नाम लिए योगी ने कहा कि हमें ये जानना चाहिए कि ये पहचान का संकट खड़ा करने वाले कौन थे और ये वही लोग थे जो जाति के नाम पर बांटने वाले थे, लेकिन अपने परिवार की जेब भरते हैं। और योगी ने यह भी कहा कि आजमगढ़ राज्य विश्वविद्यालय अगले सत्र से प्रारंभ हो जाएगा और आजमगढ़ और मऊ के 400 महाविद्यालयों के दो लाख छियासठ हजार बच्चों को इस विश्वविद्यालय से संबद्ध करके ही यही डिग्री देने का भी कार्य किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने यही ये भी कहा कि मुझे याद है कि जब UP में बीजेपी की सरकार बनी थी तब अमित शाह ने कहा था कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे इस तरह से बनाया जाना चाहिए कि ये आजमगढ़ और पूर्वांचल के विकास की रीढ़ बन सके।